श्री राधे हर हर महादेव। जैसा कि आपको पता है, सावन का अत्यंत पवित्र माह चल रहा है और इस बार तो Adhikmaas का शुभ योग भी है सावन में। अभी गुरुजी ने सावन में हमें मासिक शिवरात्रि पर ऑनलाइन पूजा कराई थी और अब Adhikmaas की मासिक शिवरात्रि 14 अगस्त को गुरुजी एक बार पुनः पूजा कराएंगे। उस ऑनलाइन पूजा का आप लाभ अपने घर बैठे-बैठे पाएंगे। बस बनाना होगा आपको एक parthiv shivling और वहाँ पर करना होगा पूजा। पिछली बार गुरुजी ने जब ऑनलाइन पूजा कराई थी तो हमसे कुछ गलतियां भी हुई थी, हम छोटा-छोटा सामान नहीं ले पाए थे। इसलिए आप वीडियो में जो भी सामान आपको दिखाया जा रहा है, आप कॉपी पेन लेके सावधानी से उसे नोट कर लीजिए। जो भी सामान होंगे उनकी मैं आपको फ़ोटो के साथ नोट कराऊंगी, जिसे आपको खोजने में और समझने में कोई असुविधा ना हो। तो आप बस फटाफट कॉपी पेन ले लीजिए और सारी चीज़ों को नोट कर लीजिए, जिससे कि अभी ही सारा इंतज़ाम हो जाए। चलिए हम एक एक से अपनी शुरुआत आरंभ करते हैं। सबसे पहले आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा नारियल, जिसे हम लोग श्रीफल के नाम से भी जानते हैं। बस यहीं पर कुछ लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं, मांगते हैं बाजार में जाकर भैया हमें नारियल देना, और कभी सूखा नारियल तो कभी पानी वाला नारियल। ज़रा आप पिक्चर को ध्यान से देखिए, जो यह सूखा नारियल है यह हमें नहीं लेना, और एक यह वाला नारियल जो पीने वाला होता है यह भी हमें नहीं लेना। हमें चाहिए जटा वाला नारियल जिसके अंदर पानी होता है और जिसे हम पूजा वाला नारियल के नाम से भी जान सकते हैं। ठीक है, नारियल हमको एक लेना है। इसके बाद बढ़ते हैं हम आगे। अब हमें चाहिए पान के तीन पत्ते। पान के हमें तीन पत्ते चाहिए। जब हम पान वाले भैया से पान लेंगे तो हमें उनसे बोलना है हमें पूजा वाला पान चाहिए। ध्यान रखना है पूजा वाला पान खंडित नहीं होता, यह डंठल वाला और एकदम साबुत पान होता है। तीन पान के पत्ते लेने के बाद अब हम आगे बढ़ते हैं। जी हाँ, इसके बाद हमें लेनी है मेहंदी। ये मेहंदी जो इस प्रकार की ट्यूब में या कोन में आती है, ये हमें नहीं लेनी। हमें लेने हैं मेहंदी के पत्ते, जो कि महादेव को अत्यंत प्रिय हैं। जब यह पत्ते हम महादेव को अर्पण करते हैं तो हमें गौरी शंकर का इकट्ठा आशीर्वाद प्राप्त होता है, क्योंकि ये ट्यूब तो केमिकल युक्त होती है। यदि आपको पत्ता ना मिले तो आप पिसा हुआ जो पाउडर वाला पैकेट आता है वो भी ले सकते हैं।
मेहंदी के पत्ते हमें किसी गिनती में नहीं, बस 10-15 पत्ते लेने हैं और उन्हें संभाल कर रखना है। उसके बाद हमें आगे बढ़ते हैं। आपको याद होगा जब गुरुजी पूजा कराते और बोलते यहाँ पर 3 बार आचमनी करना है, तो हम लोग क्या करते हैं, हमारे पास आचमनी तो होता नहीं तो हम उसे चम्मच से ही कर लेते, पर ऐसा नहीं करना है। हमें बाज़ार जाकर पूजा स्टोर से आचमनी लेनी है। यह हमें 20-25 रुपए की मिल जाएगी। चलिए अब आगे एक बार बढ़ते और हैं। इसके बाद हमें आवश्यकता होती है जनेऊ की। भोलेनाथ की जब पूजा की जाती है, अभिषेक किया जाता है, उसमें जनेऊ का विशेष महत्व है। तो इसके लिए हमें 2 जनेऊ की आवश्यकता होगी, मात्र 2 जनेऊ। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हमें आवश्यकता होगी सुपारी की। सुपारी हमें पूजन वाली 5 सुपारी चाहिए। उसके बाद जी हाँ, आगे बढ़ते हैं। दिख रहा होगा आपको दीपक। दीपक आपको मिट्टी का लेना है, आटे का चाहो तो आटे का बना लो, किसी भी तरह से बनाना चाहो वो आप ले सकते हैं। अब आपको दिख रहा होगा घी, तो ये घी आप भैंस का घी आप गलती से भी ना लीजिए, भले ही आप तिल के तेल का दिया जला लेना। भैंस के घी के दीपक से बहुत बड़ा दोष लगता है। यदि आप गौ माता के घी का दीपक जलाएंगे तो आपको बहुत लाभ होगा। और इसके बाद हमें लेनी है धूप बत्ती। जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, धूप बत्ती मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाती है। फिर भी यदि किसी कारणवश न मिले तो आप अगरबत्ती भी ले सकते हैं। उसके बाद हमें लेना होगा आरती के लिए, आरती के लिए कपूर के कुछ टुकड़े, ठीक है, आपको 2-1 टुकड़े लेने हैं आरती के लिए। और उसके बाद हमें आवश्यकता होगी कलावा की, जिसे हम रक्षा सूत्र अपने हाथों में बांधते हैं। आपने भी इस बार पूजन में देखा होगा कि हम भगवान के वस्त्र इत्यादि की जगह कलावा चढ़ाते हैं। थोड़ा सा कलावा इस जगह चढ़ाना है, थोड़ा इस जगह चढ़ाना है, तो इसलिए कलावा की मात्रा थोड़ी ज़्यादा लें। और हाँ, जो भी चीज़ें हम आपको बता रहे हैं उन्हें आप कॉपी पेन से नोट कर लें, स्क्रीनशॉट या फ़ोटो इत्यादि लेने की, क्योंकि उससे ना आप भूल जाएंगे। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप वीडियो को लाइक करें या ना करें, परंतु इस जानकारी को शेयर अवश्य करें, क्योंकि यदि हम ये जानकारी आगे तक पहुंचाएंगे तो कि सभी की पूजा शांतिपूर्वक और सुविधानुसार संपन्न होगी, जिससे हम सभी को भगवान का आशीर्वाद प्राप्त होगा।
ठीक है, अगर आपको लगे तो शेयर अवश्य करिएगा। और उसके बाद आगे बढ़ते हैं अपनी सामग्री की ओर। तो हमें आवश्यकता होगी चंदन की, लाल चंदन या पीला चंदन, अष्टगंध, आपको जो मिल जाए आप बस अपना पूजा में उसको स्थान दीजिएगा। उसके बाद हमें इत्र, इत्र तो इस समय मार्केट में बहुत प्रकार के मिल रहे हैं, परंतु पूजा पाठ के लिए जो इत्र आता है आप उसे अवश्य ले लीजिए। ठीक है, उसके बाद आपको चाहिए सबसे प्यारी चीज़ जो कि भोलेनाथ को अत्यंत प्रिय है। जी हाँ, सुंदर सी प्यारी सी बिना कटी फटी बेलपत्री की। जी हाँ, और और एक बात का विशेष ध्यान रखिए, बेलपत्र हमें 21 पत्र चाहिए। और एक चीज़ का हमें जो ध्यान रखने वाली बात है कि हमें कुछ बेलपत्र अर्थात 10-12 बेलपत्र अलग से रख लेने चाहिए, क्योंकि हमें बीच-बीच में भी चढ़ाने पड़ते हैं। अगर हम गिन के रखते हैं तो हमें कहीं ना कहीं गलती का सामना करना पड़ता है। और इसके बाद हमें आवश्यकता होगी 7 शमी पत्र की, और कुछ शमी पत्र अलग से भी रख लीजिएगा, क्योंकि बीच-बीच में आवश्यकता होती है। और शमी पत्र को आप पूरा इस प्रकार से तोड़ा कीजिए। ठीक है, उसके बाद हमें आवश्यकता होगी महादेव के प्रिय धतूरे की। धतूरे भी हमें 2 या 3 की मात्रा में चाहिए। धतूरा आपके जीवन के कांटों को समाप्त कर देता है, दुश्मनों को दूर कर देता है और महादेव को अत्यंत प्रिय है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हमें आवश्यकता होगी गुलाब के पुष्पों की, अर्थात लाल पुष्पों की। तो ये गुलाब के पुष्प आपको 5, 7, 11, 21 जो मिल जाए आसानी से आप ले लीजिए। अगर गुलाब के फूल आपको लगते हैं कि ज़्यादा महंगे मिल रहे हैं, क्योंकि 10 रुपये का 20 रुपये का एक मिलेगा, तो आप गुलाब की पंखुड़ियाँ भी ले सकते हैं। ठीक है, इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। अब हमें आवश्यकता होगी सफ़ेद पुष्प की। तो अब आप जब सफ़ेद पुष्प लेंगे या कोई भी पुष्प लें तो याद रखिएगा ये पुष्प की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा रखिए, क्योंकि जब हम अक्षत और पुष्प दोनों हम समर्पित करते हैं पूजा के समय तो पुष्प कम पड़ जाते हैं। इसलिए पुष्प की मात्रा चाहे सफ़ेद हो चाहे लाल हो जो भी हो, आप उनकी मात्रा ज़्यादा लीजिए। ठीक है, क्योंकि जब पुष्पों की मात्रा हमारे पास अधिक होती है तो पूजन भी अच्छे से होता है और भगवान का श्रृंगार भी बहुत सुंदर से होता है। परंतु सफ़ेद पुष्प के साथ में आप एक गलती ना कर देना, जो इस प्रकार का दिखने वाला केतकी चंपा का पुष्प होता है यह कदापि ना ले, क्योंकि यह भोलेनाथ को नहीं चढ़ाया जाता। ये गलती धोखे से भी ना करें।
और इसके बाद आपको लेना है पंचामृत का समस्त सामान, दूध। इसके बाद आपको दही लेना होगा, मधु लेना होगा, दूध लेना होगा, शहद लेना होगा और घी लेना होगा। हम यहाँ पे बताते हैं कि घी गौ माता का ही लीजिए, भूल कर भी भैंस का घी मत लिए कीजिए। और इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। भोलेनाथ को काला तिल बहुत पसंद है, तो आप एक चुटकी, दो चुटकी, जी हाँ, एक से दो चम्मच आप काला तिल अवश्य लीजिएगा। और इसके बाद आपको लेने हैं चावल, जो कि साबुत अक्षत होने चाहिए, खंडित ना हो। तो ये चावल के दाने आपको 108 लेने हैं और एक दो चम्मच चावल के दाने अलग से अवश्य रखिएगा। जैसे कि पूजा में बीच-बीच में हमें अक्षत पुष्प के साथ में चढ़ाना पड़ता है तो ये कम पड़ जाता है और पूजा में बीच-बीच में उठना भी ठीक नहीं है, तो इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। इसके बाद हमें आवश्यकता होगी 21 काली मिर्च की और इसके बाद हमें आवश्यकता होगी कमल गट्टे की। जी हाँ, हमें 5 कमल गट्टे की आवश्यकता होगी। और फिर अत्यंत उपयोगी गेहूं के दाने, तो गेहूं के दाने हमें 21 दाने लेने हैं और कुछ अलग से रख लेने हैं। और इसके बाद आपको आवश्यकता होगी फल। अपनी सुविधा और आय के अनुसार आपको जो भी रखना हो, आप कोई से भी दो प्रकार के फल रखें। भोग के लिए घर की बनी हुई मिठाई रखें या सुविधा अनुसार बाजार से खरीद कर ला सकते हैं। तो सुविधा और आय का विशेष ध्यान रखें, इसमें कोई भी ज़बरदस्ती नहीं है। महादेव हर इच्छा को, भाव को समझते हैं। इन सारी सामग्री को आप भली प्रकार से नोट कर लीजिए और अच्छे से मंगा कर रख लीजिए। इसके पश्चात जैसा भी गुरुजी बताएंगे आपको समय से हम इन्फॉर्म करेंगे, बताएंगे। और यह मौका हमें साल में दूसरी बार मिल रहा है कि एक ही माह में गुरुजी हमें दूसरी बार पूजन करा रहे हैं। यह शुभ अवसर को किसी भी प्रकार से छोड़े ना। और एक बार फिर बोलूँगी कि इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। भोलेनाथ की कृपा सभी पर बनी रहे, भोलेनाथ सभी की मनोकामनाओं को पूर्ण करें। प्रेम से बोलिए श्री राधे, हर हर महादेव।